जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सूर्य का राशि परिवर्तन होने वाला है, जो कि हमारी प्रकृति और इस समय ये सूर्य का राशि परिवर्तन बहुत बलशाली रहने वाला है सभी चीज़ों के लिए। सूर्य अपनी उच्च राशि मेष राशि में प्रवेश करने वाले हैं। देखिए, साल में एक बार ऐसा दिन आता है, यानी एक महीना ऐसा आता है कि सूर्य अपने पूरे बल में होते हैं, सूर्य अपनी उच्च राशि में होते हैं, जो कि मेष राशि है। और 13 अप्रैल सोमवार की रात्रि में सूर्य का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य अपने मित्र की राशि, मंगल की राशि मेष राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि अग्नि तत्व की राशि है। सूर्य इस राशि में उच्च अवस्था में होते हैं, बहुत अधिक बलशाली होते हैं। और देखिए, ये जो सूर्य का राशि परिवर्तन है, ये राशि परिवर्तन अपने आप में एक बड़ा परिवर्तन होता है, और वो भी ऐसी स्थिति में जब पूरे देश में संक्रमण संक्रमण की स्थिति फैली हुई है। तो ऐसी स्थिति में ये सूर्य का राशि परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए, जो नवग्रह हैं उनमें सूर्य एक अकेले ऐसे देव हैं जो प्रत्यक्ष रूप से देखे जा सकते हैं, जिसके सूर्य के प्रकाश में पूरी पृथ्वी चलायमान है। सूर्य को जगत की आत्मा कहा गया है और सूर्य का प्रकाश समस्त जीवों को मिलता है। ऐसे में सूर्य जब उच्च के होंगे तो ये आपके ऊपर बहुत अधिक प्रभाव डालने वाले हैं। सूर्य का हमारी कुंडली में भी उच्च का होना बहुत महत्वपूर्ण है। और देखिए, जो सूर्य का गुण होते हैं वो हमारे पिता के कारक होते हैं, पूर्वजों के कारक होते हैं, उच्च पद, सरकारी नौकरी, मान सम्मान के कारक ग्रह होते हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि धनु राशि के लोगों के लिए ये जो सूर्य का गोचर है ये उनके लिए कैसे प्रभाव लेकर आया है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों, धनु राशि की हम बात कर रहे हैं। देखिए, धनु राशि के जो स्वामी हैं बृहस्पति हैं, जो अभी नीच के हैं, जो कि मीन राशि में स्थित हैं। तो ऐसे में जो सूर्य का उच्च का होना, क्योंकि देखिए सूर्य जो है आपके भाग्य के स्वामी हैं, नवम भाव के स्वामी है। नवम भाव का स्वामी, भाग्य भाव का स्वामी जब उच्च का होकर मेष राशि में बैठेगा तो आपके लिए बड़े अच्छे लाभ देगा। ये आपके पंचम भाव में इसका गोचर होगा। पंचम भाव संतान का भाव है, पंचम भाव बुद्धि का भाव है, लक्ष्मी का भाव है। देखिए, बेशक लॉकडाउन की स्थिति चल रही है, लेकिन ऐसी स्थिति में भी आप बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें नहीं रोक सकते हैं। ग्रह नक्षत्र को आप नहीं रोक सकते। और यहाँ इस गोचर के दौरान इसे एक महीने की अवधि में संतान प्राप्ति का प्रबल योग है, घर में नए मेहमान आने का प्रबल योग है। तो अगर देखिए किसी की डिलीवरी होने वाली है, संतान पैदा होने वाली है, लॉकडाउन उसे नहीं रोक सकता। तो आपके जीवन में कुछ ऐसी ही खुशियाँ आने वाली हैं जो ये जो स्थितियाँ हैं ये उस खुशी को नहीं रोक सकती। ये गोचर आपके लिए बहुत अच्छे परिणाम भी देगा, कुछ चीज़ों में सावधानी भी रखेगा, रखनी होगी आपको, उसके लिए हम आपको वीडियो के अंत में उपाय भी बताएंगे। तो एक तो संतान भाव में ये सूर्य का गोचर संतान प्राप्ति के प्रबल योग आपके लिए बना रहा है, जिससे परिवार का माहौल बेहद खुशनुमा हो जाएगा। इसके अलावा आपको अपने कर्मों के, देखिए जो आपने पीछे पुण्य कर्म किए हैं उनका अच्छा फल आपको मिलने वाला है। ये समय ऐसा होगा एक महीने का कि इस समय आपको अपने कर्मों के अनुसार ख्याति मिलेगी, यानी आपके कर्म इतने अच्छे होंगे कि आपको समाज में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, जिससे परिवार का माहौल भी अच्छा होगा और आपके अंदर एक ऐसी एनर्जी का विकास होगा, एक एक ऐसी एनर्जी आपके अंदर होगी जो आपको अंदर ही अंदर बहुत पॉजिटिव रखेगी। तो ऐसी आपकी स्थिति बनने वाली है, काफ़ी लोकप्रिय आप रहेंगे। और जहाँ तक आपके करियर की बात है, आपकी आमदनी की बात है, तो आमदनी में भी आपको निश्चित रूप से तरक्की दिखाई देगी। देखिए, जो आपकी राशि के गुरु हैं, गुरु बृहस्पति, वो नीच के चल रहे हैं, तो उसका जो प्रॉफिट है वो आपको देखने को मिलने वाला था, लेकिन कहीं कहीं उसका बेनिफिट भी आपको नहीं मिल रहा था। तो ये सूर्य का जो उच्च का होना है, ये आपके पंचम भाव में आना आपके लिए कई तरह के लाभ की स्थितियाँ निश्चित बनाएगा। अगर आप व्यापार करते हैं, चाहे आप छोटा बिजनेस करते हैं, बड़ा बिजनेस करते हैं, तो अपने व्यापार के सिलसिले में जो आप अपने आ, काम को बढ़ाने के लिए जो प्रयास करेंगे वो सभी प्रयास आपके सार्थक साबित होंगे। अगर आप किसी सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो यहाँ आपको सरकारी क्षेत्र में कुछ नया करने का मौका मिलेगा, हो सकता है किसी की मदद करने का मौका मिले, तो ये समय काफ़ी अनुकूल आपके लिए रहेगा। और अगर आप विवाहित हैं और आपका जीवन साथी वर्किंग है, यानी आप दोनों ही वर्किंग है, तो ऐसी स्थिति में आपको बहुत ज़बरदस्त लाभ की प्राप्ति भी हो सकती है। और अगर आप वर्क फ्रॉम होम की स्थिति में इन दिनों में बैठे हुए थे तो ये ऐसा समय होगा कि इस समय का जो रिजल्ट है वो आपको आगे आने वाले दिनों में मिलेगा और उसके बलबूते पर आपका इंक्रीमेंट भी हो सकता है। तो लाभ की बहुत अच्छी संभावनाएँ बनती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन वहीं ये जो समय है कुछ चीज़ों के लिए देखिए नेगेटिव भी रहेगा। एक तो प्रेम जीवन के लिए, जो लोग प्रेम जीवन में हैं, प्रेम संबंध में जो है, तो उनके लिए ये समय थोड़ा कमज़ोर ज़रूर कहा जा सकता है। इस समय अवधि में आपका जो साथी है, जो आपका प्रियतम है, वो किसी अहम की भावना में बहकर आपको कुछ बुरा भला कह सकता है या फिर किसी तीसरे के संपर्क में आकर आपके लिए कुछ उल्ट सुलट बातों को कह सकता है, जिससे आपका रिश्ते में दरार आ सकती है। ऐसे में आपको अग, अगर आपको अपना रिश्ता बनाना है, बचाना है, प्रेम संबंध वाला रिश्ता अगर आपको बचाना है, तो उसके लिए आपको अपने संयम का परिचय देना होगा, तो आप अपने रिश्ते को बचा सकते हैं। तो प्रेम संबंध में सब सावधानी ज़रूर रखनी होगी। अगर आप एक विद्यार्थी हैं और अपनी शिक्षा में बहुत अच्छा करना चाहते हैं तो ये समय देखिए बिल्कुल आपके लिए है।
एक तो यहाँ गुरु बृहस्पति का आपके लिए अच्छे मौके दिला रहा है। दूसरा, जब जो सूर्य है वो उच्च के होंगे तो विद्यार्थियों के लिए नए कीर्तिमान स्थापित करने की यह समय होगा। आप अपनी शिक्षा के क्षेत्र में बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं। ये ऐसा समय होगा, देखिए अगर आप घर बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं तो ये ऐसा समय है आप ज़्यादा से ज़्यादा समय अपनी पढ़ाई को दे सकते हैं, आप अपनी पढ़ाई में आगे जा सकते हैं। ये समय ऐसा है जो आपको मौका मिला है अपने आप को काबिल करने का, अपने आप को एक कदम आगे बढ़ाने का। अगर आप देखिए किसी से अगर आप खुद को कंपेयर करते हैं कि नहीं काश मैं ऐसा कर कर सकता, तो ये ऐसा समय होगा जब ग्रह नक्षत्र आपके पक्ष में होंगे तो आप अपनी एजुकेशन के फील्ड में बड़ा आगे जा सकते हैं। तो समय का सदुपयोग आपको करना है, मेहनत जारी रखना है, अपनी जो एकाग्रता है उसको पकड़ कर रखना है। साथ ही अगर आप देखिए इस समय अवधि में, इस एक महीने के दौरान अपने वरिष्ठ अधिकारियों से अच्छे संपर्क में रहेंगे तो आप अगर अपनी जॉब में ट्रांसफ़र पाना चाहते थे तो वो ट्रांसफ़र आपको मिल सकता है, उसमें आपको निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। तो आपको यहाँ करना यह ये है कि वरिष्ठ अधिकारियों से अच्छे संपर्क में आपको रहना है, उनकी तरफ अपने जो पॉजिटिव छवि आपकी है वो आपको छोड़नी है। आपको अपने कार्यक्षेत्र में निश्चित रूप से सफलता मिलती दिखाई देगी। अगर आप किसी साझेदारी में काम करने के बारे में विचार कर रहे हैं, इन दिनों आपने कोई ऐसी आइडिया सोचे हैं कि क्यों ना मैं कुछ साझेदारी में काम करूँ, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा बचना ज़रूर होगा। साझेदारी में काम करने से अगर आप बचें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अभी ना करें। लव लाइफ का ध्यान आपको रखना होगा, लेकिन अगर हम पारिवारिक जीवन की बात करें, दाम्पत्य जीवन की बात करें, तो दाम्पत्य जीवन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। और यहाँ देखिए आप अपनी बुद्धि का उपयोग बहुत अच्छे से करने वाले हैं और परिवार की जो ज़रूरतें हैं उनका पूरा ध्यान रखेंगे, अपने परिवार को अच्छे से संभाल कर आप रखेंगे। तो ये समय ऐसा होगा कि आप कई तरह के लाभ भी इस समय उठा सकते हैं और उनका बेनिफिट आपको निश्चित रूप से देखने को मिलेगा। देखिए पांचवा जो भाव होता है संतान का भाव है, संतान सुख आपको इस दौरान ज़रूर सुनने को मिलेगा। संतान की तरफ से कोई खुशी की बात पता चल सकती है। आपकी संतान आपका सीना गर्व से ऊंचा कर सकती है। तो संतान की तरफ से कुछ ना कुछ बहुत अच्छा आपको सुनने को मिलेगा या संतान प्राप्ति का योग भी बन रहा है। साथ ही देखिए ये जो भाव होता है ये बुद्धि का भाव भी होता है। तो इस समय ये समय ऐसा होगा कि आपकी बुद्धि बहुत अच्छे से काम करेगी। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में, किसी काम के बारे में कोई निर्णय लेना है तो ये ऐसा समय होगा कि आप फटाफट निर्णय ले पाएंगे। यानी आपकी बुद्धि इतनी अच्छे से काम करेगी कि आप फटाफट अपने किसी भी काम से जुड़े हुए निर्णय ले सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए उनकी जो जो उनकी पढ़ाई करने की जो उनकी एकाग्रता है वो भंग नहीं होगी। आप बहुत एकाग्रचित होकर अपनी पढ़ाई की तरफ ध्यान देंगे, यानी बहुत अधिक फोकस्ड आप रहेंगे। तो ये गोचर पांचवें भाव का जो चंद सूर्य है ये कई मायनों में आपके लिए अच्छा बना हुआ है। तो इसी तरह से आपको इस समय को बनाए रखना है। इसके अलावा देखिए, आप उपाय इन दिनों में ज़रूर करें जो आपके लिए अच्छा है। उपाय के लिए आपको क्या करना है, एक तो प्रतिदिन सूर्य को जल देना आप शुरू कर दें। 13 अप्रैल से प्रतिदिन एक महीने सूर्य को जल ज़रूर अर्पित करें और अगर हो सके तो किसी गाय को आप कुछ खाने को ज़रूर दें। चाहे तो आप प्रतिदिन एक रोटी सुबह को निकाल कर गाय को दे सकते हैं या फिर देखिए गेहूँ आप गाय को खिला सकते हैं। दोनों हाथों में गेहूँ भरकर वो आप गाय को खिला सकते हैं और नहीं तो फिर आप एक रोटी सुबह बनाएं और उसे गाय को ज़रूर खिलाएं, जो ये आपके लिए बहुत ही उपयुक्त उपाय रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।